नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है डीएस एकेडमी के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज 9 जून 2020 का Current Affairs लेकर उपस्थित हुआ हूं, जिसमें इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आप लोग पूरा का पूरा वीडियो देखिए। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगती है तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। तो अगर आप लोग आज का पीडीएफ फाइल चाहते हैं तो हमारे teligram चैनल से जुड़िए और teligram चैनल का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए हम लोग अपने क्वेश्चन की तरफ आज चलते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि 7 जून 2020 को किस भारतीय को रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है। दोस्तों, आपको बताना है कि 7 जून 2020 को किस भारतीय को रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है। पहला ऑप्शन जावेद अख्तर, दूसरा ऑप्शन अक्षय कुमार, तीसरा ऑप्शन सचिन तेंदुलकर और चौथा ऑप्शन ए आर रहमान। तो दोस्तों, इसका सही जवाब होगा option number A Javed Akhtar. Javed Akhtar को रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है। दोस्तों, 2020 प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है। यह पुरस्कार पाने वाले वह पहले भारतीय हैं। उन्हें यह पुरस्कार आलोचनात्मक विचारधारा, धार्मिक सिद्धांतों की समीक्षा, मानव प्रगति और मानवतावादी मूल्यों को बढ़ावा देने के लिए प्रदान किया जाएगा। उल्लेखनीय है कि यह पुरस्कार विश्व के प्रसिद्ध बायोलॉजिस्ट रिचर्ड डॉकिंस की स्मृति में प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। तो बायोलॉजिस्ट रिचर्ड डॉकिंस की स्मृति में प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार। तो अगला प्रश्न है, जून 2020 में किस भारतीय लेखिका को एशिया क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल लघु कथा पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो आपको बताना है कि जून 2020 में किस भारतीय लेखिका को एशिया क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल लघु कथा पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है। तो पहला ऑप्शन है राधिका दुबे, दूसरा ऑप्शन है प्रियंका सिंह, तीसरा ऑप्शन है कृतिका पांडे और चौथा ऑप्शन है निधि शुक्ला। तो इसका सही जवाब है option number C Kritika Pandey. तो दोस्तों, जून 2020 में भारतीय लेखिका कृतिका पा-, पांडे को एशिया क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल लघु कथा पुरस्कार 2020 प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है। उन्हें यह पुरस्कार उनकी कहानी the great Indian tea and snakes, the great Indian tea and snakes के लिए दिया गया है। यह पुरस्कार वर्ष 2012 में राष्ट्रमंडल से प्रकाशित सर्वश्रेष्ठ लघुकथा के लिए दिया जाता है। यह पुरस्कार Asia Pacific, Africa, Canada, Europe और कैरिबियन के 5 क्षेत्रीय विजेताओं को प्रदान किया जाता है।
तो अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि कौन सी कंपनी कोरोना संक्रमण से बचाव हेतु नई तकनीकी वाली कॉन्टैक्टलेस एटीएम मशीन का निर्माण कर रही है? तो पहला ऑप्शन है एजीएस ट्रांजेक्ट टेक्नोलॉजी लिमिटेड, दूसरा ऑप्शन है टीसीएस और तीसरा ऑप्शन है इन्फोसिस और चौथा ऑप्शन है कॉग्निजेंट। तो इसका सही जवाब है option number A, AGS Transact technology limited. तो दोस्तों 5 जून 2020 को AGS Transact technology contactless ATM machine का प्रोटोटाइप विकसित कर लिया जाने की घोषणा की है। एजीएस ट्रांजेक्ट टेक्नोलॉजी मुंबई में स्थित है, एक भुगतान प्रसंस्करण समाधान प्रदाता फर्म है। इसकी पृष्ठभूमि की अगर बात करें तो कोरोना वायरस के रोकथाम से संबंधित कई अध्ययनों के निष्कर्षों के ये वायरस एटीएम मशीनों पर कैश के लेन देन से भी फैल सकता है। इसी तथ्य को दृष्टिगत रखते हुए देश के कई बड़े बैंक ग्राहकों की सुरक्षा हेतु संपर्क रहित एटीएम मशीन लगाने के लिए प्रयास प्रयासरत हैं। तो एजीएस का प्रोटोटाइप इस दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। तो दोस्तों आंकड़ों की अगर बात करें तो देश में जनवरी 2020 से मार्च 2020 के दौरान एटीएम से निकासी में 0.5 लाख करोड़ रुपए की कमी आई है, जबकि इस दौरान लेन देन ट्रांजैक्शन की संख्या सड़सठ करोड़ से घटा घटकर छप्पन करोड़ हो गई है। और ये संपर्क रहित एटीएम के बारे में अगर बात करें तो इन मशीनों में ग्राहकों को पिन नंबर डालने के लिए बटन दबाने की आवश्यकता नहीं होगी। ग्राहक बिना मशीन को स्पर्श किए एटीएम मशीन पर दिए गए क्यूआर कोड को मोबाइल से स्कैन कर और फिर अपने मोबाइल पर ही अमाउंट राशि डालकर नकद प्राप्त कर सकेंगे। यह प्रक्रिया ट्रांजैक्शन के संदर्भ में सुरक्षित होने के साथ साथ तीव्र भी है, जिससे मात्र 25 सेकंड में एटीएम मशीन से कैश निकाल लिया जाएगा। ग्राहकों को ज़्यादा प्रतीक्षा नहीं करना पड़ेगा। तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। तो अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है कि वर्ष 2019 में एचसीएल और गूगल क्लाउड ने एचसीएल के गूगल क्लाउड बिजनेस यूनिट को शुरू करने की घोषणा की थी। तो आपको बताना है कि वर्ष 2019 में एचसीएल और गूगल क्लाउड ने एचसीएल के गूगल क्लाउड बिजनेस यूनिट को शुरू करने की घोषणा की थी। तो पहला ऑप्शन है भारत में इंटरप्राइज क्लाउड अपनाने में तेज़ी लाने के लिए, दूसरा ऑप्शन है दक्षिण एशिया में इंटरप्राइज क्लाउड अपनाने में तेज़ी लाने के लिए, और तीसरा ऑप्शन यूरोपीय बाज़ारों में इंटरप्राइज क्लाउड को बढ़ावा देने के लिए, और चौथा ऑप्शन है वैश्विक स्तर पर इंटरप्राइज क्लाउड को बढ़ावा देने के लिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, वैश्विक स्तर पर इंटरप्राइज क्लाउड को बढ़ावा देने के लिए किया गया। तो 4 जून 2020 को भारत की प्रमुख प्रौद्योगिकी कंपनी एचसीएल टेक्नोलॉजी ने गूगल क्लाउड के साथ साझेदारी साझेदारी के विस्तार की घोषणा की और ज्ञात है कि उभय पक्ष के द्वारा 2019 में एचसीएल के गूगल क्लाउड बिजनेस यूनिट को शुरू करने की घोषणा की गई थी, जिससे एचसीएल कॉमर्स एक गूगल क्लाउड प्रबंधित सेवा प्रदाता बन गई। एचसीएल कॉमर्स एक हाई अवेलेबिलिटी, अत्यधिक स्केलेबल और अनुकूल योग्य ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है। एचसीएल कॉमर्स एवं गूगल क्लाउड के बीच साझेदारी विस्तार एचसीएल के सॉफ्टवेयरों को ऑफर करने के लिए किया गया है। तो अगला प्रश्न देखते हैं। तो 20 मई 2020 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश सूचना प्रौद्योगिकी एवं स्टार्टअप नीति 2017 के अंतर्गत उत्तर प्रदेश स्टार्टअप फंड का शुभारंभ किया। इस फंड की स्थापना कितनी राशि से की गई है? तो दोस्तों आपको बताना है कि 20 मई 2020 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश सूचना प्रौद्योगिकी एवं स्टार्टअप नीति 2017 के अंतर्गत उत्तर प्रदेश स्टार्टअप फंड का शुभारंभ किया। इस फंड की स्थापना कितनी राशि से की गई है? तो पहला ऑप्शन है 250 करोड़ रुपए, दूसरा ऑप्शन है 500 करोड़ रुपए, तीसरा ऑप्शन है 1000 करोड़ रुपए और चौथा ऑप्शन है 1500 करोड़ रुपए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी 1000 करोड़ रुपए। दोस्तों 20 मई 2020 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश की सूचना प्रौद्योगिकी एवं स्टार्टअप नीति 2017 के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के स्टार्टअप फंड की शुभारंभ किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री की उपस्थिति में राज्य सरकार एवं सिडबी के मध्य स्टार्टअप फंड की स्थापना हेतु हस्ताक्षरित समझौता ज्ञापन का आदान प्रदान हुआ। उत्तर प्रदेश के स्टार्टअप फंड की स्थापना हेतु राज्य सरकार द्वारा एक हज़ार करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई है और उत्तर प्रदेश स्टार्टअप फंड स्थापित करने वाला पहला राज्य बना है। उत्तर प्रदेश स्टार्टअप फंड के माध्यम से राज्य में स्थापित सभी क्षेत्रों के स्टार्टअप को वित्तीय सहायता प्रदान किया जाने की प्रावधान किया गया है। तो और इससे सहायता ये होगी कि उत्तर प्रदेश में पंजीकृत स्टार्टअप के लिए होगी। यूपी इलेक्ट्रॉनिक कॉरपोरेशन राज्य में स्टार्टअप इकोसिस्टम के विकसित हेतु नोडल संस्था नामित है। और जानकारी है कि उल्लेखनीय कार्य प्रदर्शन हेतु भारत सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश सरकार को वर्ष 2018 में स्टेट स्टार्टअप रैंकिंग के अंतर्गत इंस्पायरिंग लीडर के रूप में भी सम्मानित किया गया था। तो इतना आपको स्टार्टअप के बारे में पता होना चाहिए। तो अगला प्रश्न देखते हैं कि 19 मई 2020 से जम्मू कश्मीर में नया डोमिसाइल एक्ट लागू हो गया। केंद्र सरकार द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार जम्मू कश्मीर पुनर्गठन आदेश 2020 में कौन सा सेक्शन जोड़ा गया है जिसके तहत राज्य केंद्र शासित प्रदेश के निवासी होने की परिभाषा तय की गई है? तो पहला ऑप्शन है सेक्शन वन ए, दूसरा है सेक्शन टू बी और तीसरा सेक्शन है थ्री ए और चौथा सेक्शन है टू सी। तो इसका सही जवाब आपको बताना है। तो इसका सही जवाब है option number C, section three A. तो दोस्तों 19 मई 2020 से केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में नया डोमिसाइल एक्ट लागू हो गया है। केंद्र सरकार द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार जम्मू कश्मीर पुनर्गठन आदेश 2020 में सेक्शन थ्री ए जोड़ा गया है, जिसके तहत राज्य केंद्र शासित प्रदेश के निवासी होने की परिभाषा तय की गई है। प्रदेश में स्थानीय नागरिक प्रमाण पत्र की जगह डोमिसाइल सर्टिफिकेट जारी करने हेतु 15 दिन का समय निर्धारित किया गया है। नए डोमिसाइल नियमों के अनुसार कोई व्यक्ति जो जम्मू कश्मीर में कम से कम 15 वर्ष तक रहा है और 10वीं या 12वीं की परीक्षा यहाँ के किसी संस्थान से पास कर चुका है तो वह जम्मू कश्मीर का निवासी होने हेतु पात्र होगा। नए डोमिसाइल एक्ट के तहत पश्चिमी पाकिस्तानी शरणार्थी, सफाई कर्मचारी और दूसरे राज्यों में शादी करने वाले महिलाओं के बच्चे भी अब डोमिसाइल के हकदार होंगे। तो अगला प्रश्न देखते हैं। तो 18 मई 2020 को भारतीय रेलवे ने मेक इन इंडिया पहल के तहत निर्मित 12,000 हॉर्स पावर वाले अपने सबसे शक्तिशाली रेल इंजन की परिचालन किया। इस संबंध में विकल्प में कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है इस रेल इंजन का परिचालन Pandit Deendayal Upadhyay junction railway station से बरवाडीह तक किया गया है। दूसरा ऑप्शन है इस रेल इंजन का नाम डब्ल्यू ए जी बारह नंबर छः डबल जीरो दो सात है। इस रेल इंजन को बिहार स्थित मधेपुरा इलेक्ट्रिक लोको फैक्ट्री में निर्मित किया गया है। और चौथा ऑप्शन है पूरे विश्व में दूसरी बार बड़ी लाइन पर उच्च हार्स पावर के इंजन का परिचालन किया गया है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, पूरे विश्व में दूसरी बार बड़ी लाइन पर उच्च हार्स पावर वाले इंजन का परिचालन किया गया है। तो 18 मई 2020 को भारतीय रेलवे ने मेक इन इंडिया पहल के तहत निर्मित 12,000 हॉर्स पावर वाले अपने सबसे शक्तिशाली रेल इंजन का परिचालन किया। इसका परिचालन Pandit Deendayal Upadhyay junction railway station से बरवाडीह तक किया गया। इस रेल इंजन का नाम डब्ल्यू ए जी बारह number six double zero two seven है। इस रेल इंजन को बिहार स्थित मधेपुर इलेक्ट्रॉनिक लोको फैक्ट्री में निर्मित किया गया है। भारत विश्व का छठा ऐसा देश है जो स्वदेश में जो भारत विश्व का छठा ऐसा देश है जो स्वदेश में ही अधिक हार्स पावर का इंजन बनाने वाला देश के प्रतिष्ठित क्लब में शामिल हो गया है। पूरे विश्व में पहली बार बड़ी लाइन पर उच्च हार्स पावर के इंजन का परिचालन किया गया है।
बाईस दशमलव पाँच टन के एक्सल लोड के ट्विन वो डिजाइन वाले इंजन लोकोमोटिव को 120 किलोमीटर प्रति घंटे की गति के साथ 25 टन तक अपग्रेड किया जा सकता है। Madhepura electric locomotive private limited 11 वर्षों में 800 अत्यधिक 12000 हार्स पावर के इलेक्ट्रॉनिक इंजन बनाने की क्षमता रखता है। तो अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है कि 12 मई 2020 को किस मंत्रालय ने चैंपियंस पोर्टल की शुरुआत की? तो आपको बताने कि 12 मई 2020 को किस मंत्रालय ने चैंपियंस पोर्टल की शुरुआत की? तो पहला ऑप्शन है सूक्ष्म लघु एवं माध्यम उद्यम मंत्रालय, दूसरा ऑप्शन है वित्त मंत्रालय और तीसरा ऑप्शन है गृह मंत्रालय और चौथा ऑप्शन है स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय। तो इसका सही जवाब होगा option number A, option number A सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय द्वारा। तो दोस्तों 12 मई 2020 को सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय ने चैंपियंस पोर्टल की शुरुआत की। यह प्रौद्योगिकी आधारित एक प्रबंधन सूचना प्रणाली है जिसका उद्देश्य एमएसएमई क्षेत्र को राष्ट्रीय और वैश्विक स्तर पर सक्षम बनाने, गुणवत्ता हासिल करने और प्रशासनिक बाधाओं को दूर करने में मदद करना है। इस पोर्टल के माध्यम से एमएसएमई क्षेत्र से जुड़ी समस्त जानकारियाँ उपलब्ध कराई गई है। तो अगला प्रश्न देखते हैं कि 8 मई 2020 को स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोविड 19 मरीजों को इलाज के बाद अस्पताल से छुट्टी देने के नए दिशा निर्देश जारी किए। इसके अनुसार लक्षण उभरने के कितने दिन बाद और तीन दिन से बुखार नहीं रहने पर डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। तो इन चार ऑप्शनों को देखिए। पहला ऑप्शन है पंद्रह दिन, दूसरा ऑप्शन है चौदह दिन और तीसरा ऑप्शन है दस दिन और चौथा ऑप्शन है इक्कीस दिन। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी दस दिन में। तो दोस्तों 8 मई 2020 को केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने कोविड 19 मरीजों को इलाज के बाद अस्पताल से छुट्टी देने के नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। नए दिशा निर्देशों के अनुसार बहुत हल्के और मामूली लक्षण वाले रोगियों को उनके स्वास्थ्य की स्थिति के अनुसार लक्षण उभरने के 10 दिन बाद और तीन दिन से बुखार नहीं रहने पर रोगी को डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। डिस्चार्ज करने से पहले उनके परीक्षण आवश्यकता नहीं होगी। ऐसे रोगियों को अगले सात दिन तक घर में अलग से रहने की सलाह दी जाएगी। संशोधित दिशा निर्देशों के अनुसार मध्यम लक्षण वाले रोगियों के तापमान और ऑक्सीजन अवशोषण क्षमता पर नज़र रखी जाएगी। तो अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है कि 6 मई 2020 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश लोक स्वास्थ्य एवं महामारी रोग नियंत्रण अध्यादेश 2020 के प्रारूप को अनुमोदित किया गया है। इस अध्यादेश के नियमों के अनुपालन एवं निगरानी हेतु किसकी अध्यक्षता में राज्य महामारी नियंत्रण प्राधिकरण बनाया जाएगा? तो पहला ऑप्शन है मुख्यमंत्री, दूसरा ऑप्शन है मुख्य सचिव और तीसरा ऑप्शन है गृह सचिव और चौथा ऑप्शन है स्वास्थ्य सचिव। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए मुख्यमंत्री।
दोस्तों 6 मई 2020 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश लोक स्वास्थ्य एवं महामारी रोग नियंत्रण अध्यादेश 2020 के प्रारूप को अनुमोदित किया गया। इस प्रारूप में राज्य में कोविड 19 को रोकथाम एवं बचाव में लगे हुए कर्मियों तथा स्वास्थ्य सेवा कर्मियों, पुलिस प्रशासनिक एवं अन्य कर्मियों को विरुद्ध मामला करने तथा आपत्तिजनक बर्ताव किए जाने और रोगग्रस्त व्यक्ति द्वारा स्वयं को छिपाने, इलाज बचने तथा अस्पतालों से भागने पर दंड का प्रावधान किया गया है। इस अध्यादेश के अनुसार यदि कोई व्यक्ति किसी जान किसी को जानबूझकर संक्रमित करता है और उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसे उम्र कैद की सज़ा हो सकती है। और इसमें यह प्रावधान है कि अगर कोई व्यक्ति किसी को जानबूझकर उत्पीड़न करता है तो उसे दो से पाँच वर्ष तक को जेल और पचास हज़ार से बीस लाख तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। दोस्तों, यदि जानबूझकर कोई पाँच या अधिक व्यक्तियों को संक्रमित कर उत्पीड़न करता है तो उसे तीन से दस वर्ष तक की जेल, साथ ही एक लाख से पाँच लाख तक के जुर्माना प्रदान किया जा गया है। यदि इस उत्पीड़न के कारण किसी व्यक्ति की मृत्यु हो, हुई तो कम से कम सात वर्ष की सजा और अधिकतम आजीवन कारावास तक हो सकता है। साथ ही इस प्रकार के मामलों में तीन लाख से तीन लाख से पाँच लाख तक के जुर्माना का प्रावधान है। इस अध्यादेश के नियमों के अनुपालन एवं निगरानी हेतु मुख्यमंत्री अध्यक्षता में राज्य महामारी नियंत्रण प्राधिकरण बनेगा, जिसमें मुख्य सचिव, डीजीपी, स्वास्थ्य वित्त के प्रमुख सचिव आदि सदस्य होंगे। तो अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है कि सात मई 2020 को allergy polymers India private limited company में स्टायरीन गैस का रिसाव होने के कारण 10 से अधिक लोगों की मृत्यु हो गई और कई लोग बीमार पड़ गए। इस कंपनी कहाँ ये ये कंपनी कहाँ स्थित है आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है मुंबई, दूसरा ऑप्शन है राजकोट, तीसरा ऑप्शन है विशाखापट्टनम और चौथा ऑप्शन है चेन्नई। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी विशाखापट्टनम। तो दोस्तों सात मई 2020 को विशाखापट्टनम में के आर आर वेंकटपुरम गांव में स्थित allergy polymers India private limited company में गैस रिसाव की घटना हुई। इस कंपनी के संयंत्र स्टायरीन गैस के रिसाव होने के कारण 10 से अधिक लोगों की मृत्यु हो गई और कई 200 से अधिक लोग बीमार पड़ गए। ये दुर्घटना से संयंत्र के आसपास के पाँच किलोमीटर के दायरे में आने वाले गांव के लोग प्रभावित हुए। आंध्र प्रदेश सरकार ने मृतकों के परिजनों को एक करोड़ रुपए का मुआवजा देने की घोषणा की है। उल्लेखनीय है कि वर्ष 1961 में हिंदुस्तान पॉलीमर्स ने पॉलीस्टायरीन इससे जुड़े उत्पादों को बनाने के लिए विशाखापट्टनम में हिंदुस्तान पॉलीमर्स लिमिटेड नामक कंपनी की स्थापना की थी। वर्ष उन्नीस में दक्षिण कोरिया की कंपनी एलजी केम ने इस कंपनी का अधिग्रहण कर लिया और इसका नाम परिवर्तित कर allergy polymers India private limited कर दिया।
तो अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है कि पाँच मई 2020 को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के आयुष विभाग द्वारा विकसित आयुष कवच कोविड ऐप लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब आपको बताना है। तो इन चार ऑप्शनों को देखिए। तो पहला ऑप्शन उत्तर प्रदेश, दूसरा ऑप्शन राजस्थान, तीसरा ऑप्शन मध्य प्रदेश और चौथा ऑप्शन उत्तराखंड। तो इसका सही जवाब होगा option number A, Uttar Pradesh. तो दोस्तों, पाँच मई 2020 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आयुष कवच कोविड ऐप लॉन्च किया। यह ऐप राज्य के आयुष विभाग द्वारा विकसित किया गया। इस ऐप पर आयुर्वेद में मौजूद जड़ी बूटियों से जुड़ी जानकारियाँ और चिकित्सा पद्धति की जानकारी सरल भाषा में उपलब्ध है। इस ऐप के द्वारा लोग योग तथा आयुर्वेद के माध्यम से शरीर को प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में नुस्खे के संबंध में विस्तृत जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है कि चार मई 2020 को किस राज्य में जल संरक्षण विभिन्न संरचनाओं का निर्माण करके राज्य की वार्षिक जल संरक्षण क्षमता को पाँच लाख करोड़ लीटर जल की वृद्धि करने हेतु नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना शुरू की गई है? तो पहला ऑप्शन है छत्तीसगढ़, दूसरा ऑप्शन है झारखंड और तीसरा ऑप्शन है मध्य प्रदेश और चौथा ऑप्शन है उड़ीसा। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी झारखंड। तो दोस्तों, चार मई 2020 को झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोरेन ने ग्रामीण विकास विभाग से संबंधित नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना और वीर शहीद पोटो हो खेल के विकास योजना का शुभारंभ किया। नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना के तहत जल संरक्षण की विभिन्न संरचनाओं का निर्माण कर राज्य की वार्षिक जल संरक्षण क्षमता में पाँच लाख करोड़ लीटर जल की वृद्धि लक्ष्य है। योजना के अंतर्गत पाँच लाख एकड़ बंजर भूमि का संवर्धन किया जाएगा और योजना के अंतर्गत मनरेगा के तहत दस करोड़ मानव दिवस का सृजन होगा। वीर शहीद पोटो हो खेल के विकास योजना के तहत सरकारी सभी पंचायत सहित राज्य भर में पाँच हज़ार करोड़ खेल के मैदान का निर्माण करेगी। इस योजना के माध्यम से सरकार खिलाड़ियों की प्रतिभा निखारने का कार्य करेगी। यह खेल के माध्यम से नौकरी के आरक्षण भी प्रदान करेगी। इस योजना का नाम शहीद पोटो हो हो करने का उद्देश्य सिंहभूम ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाले वीर शहीद पोटो के की वीरता विषय का वर्तमान एवं आने वाली पीढ़ी का अवगत कराना है। दोस्तों, आप लोगों को ये जानकारी कैसी लगी आप जरूर कमेंट के माध्यम से बताएं। आपका अपना चैनल डीएस एकेडमी, आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।